सब मोह है, सब माया है, सब मिथ्या है। नमस्कार, moh maya mithya के इस ताजा तरीन बुलेटिन में या यूं कहूं कि एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भाई कैसे हैं आप? आपका रेस्पॉन्स देखकर, आपके कमेंट्स देखकर मैं यकीन के तौर पे कह सकता हूं कि आप अच्छे हैं, पहले से बेहतर हैं और मेरी उम्मीद भी यही है कि आप और अच्छे हों। आज मैंने आज के एपिसोड में तय किया है कि कोई तस्वीर, कोई वीडियो आपको नहीं दिखाऊंगा। मेरा मानना है कि जब हम किसी खबर के पीछे की मोह, माया और मिथ्या का आकलन कर रहे हों तो तस्वीरें और वीडियो ध्यान भटकाते हैं। ये काम तो और लोग भी कर रहे हैं, हम क्यों करें भला। और दूसरी बात यह कि इस कहानी में आज जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूं या जिस खबर के पीछे की moh maya mithya बताने जा रहा हूं, कोई ऐसा किरदार नहीं है जिसे आप जानते ना हो। मैं वो बताने जा रहा हूं जो आप नहीं जानते और जिसकी तस्वीर अभी बनी नहीं है, बनने वाली है। तो जो तस्वीर है ही नहीं वो आपको दिखाई कैसे जा सकती है। बहरहाल आज आपको एक राजनीतिक खबर का मोह, माया और मिथ्या बताने आया हूं। उड़ती उड़ती खबर तो आपने भी सुनी होगी कि सात सितंबर से rahul gandhi Bharat jodo yatra कर रहे हैं। उड़ती उड़ती खबर इसीलिए क्योंकि नेशनल मीडिया rahul gandhi की इस यात्रा की खबर को हल्के में लेकर ही चल रहा है। न्यूज चैनल्स पर यह खबर तभी आती है जब rahul gandhi की टीम वाले कुछ अंड बंड कर दें, भारत की जगह नेपाल का राष्ट्रगान बजा दें या फिर rahul gandhi किसी हीरोइन को गले लगा लें। बाकी तो उनकी यात्रा मेन स्ट्रीम मीडिया के लिए moh maya mithya ही है। खैर, हम ना तो rahul gandhi की यात्रा की कंट्रोवर्सी बताएंगे और ना ही इस बात का हिसाब गिनाएंगे कि rahul gandhi किसके गले पड़े या फिर कौन rahul gandhi के गले पड़ा। हम विशुद्ध रूप से इस यात्रा के मकसद की बात करेंगे जो कोई नहीं कर रहा। कोशिश करेंगे कि आपको समझा सकें कि राजनीतिक तौर पर इस यात्रा में rahul gandhi का मोह कितना बड़ा है, कांग्रेसियों की उम्मीद की माया कितनी बड़ी है और इस यात्रा के नतीजों को लेकर कांग्रेस ने जो उम्मीद पाली है वो कितना सत्य है और कितनी मिथ्या। देखिए, एक बात पर तो आपने भी गौर किया होगा कि आमतौर पर हर नदी उत्तर से निकलती है और दक्षिण में जाकर समंदर में मिल जाती है। इस लिहाज से देखें तो rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा उल्टी गंगा बहा रही है। जी हां, rahul gandhi ने कन्याकुमारी से यात्रा शुरू की और खत्म करेंगे श्रीनगर, समंदर से चलकर हिमालय की गोद में जाएंगे। वैसे rahul gandhi की इस यात्रा को उल्टी गंगा बहाने जैसा मानने की एक वजह यह भी है कि उत्तराखंड में पुष्कर सिंह धामी और पंजाब में भगवंत मान से हार कर भी rahul gandhi ने यह उम्मीद नहीं छोड़ी है कि वो नरेंद्र मोदी को हरा देंगे। rahul gandhi दो हज़ार दो से दो हज़ार बारह तक गुजरात में यही कोशिश कर रहे थे और दो हज़ार चौदह के बाद अब वो पूरे देश में यही कोशिश कर रहे हैं कि एक ना एक दिन तो नरेंद्र मोदी को वो हराकर ही मानेंगे। अच्छा, अगर rahul gandhi नहीं भी चाहते तो दिग्गी राजा जैसे उनके राजनीतिक गुरु तो बैठे हुए हैं जो rahul gandhi को समझा देते हैं कि इस बार तो पक्का मोदी जी को हरा देंगे आप। हम्म rahul gandhi के करिश्मे में कांग्रेस नेताओं का यह गजब का मोह है। Bharat Jodo Yatra के पीछे भी यही मोह काम कर रहा है, जिसमें चेहरा तो rahul gandhi है, लेकिन दिमाग Digvijay Singh का ही है। मास्टर प्लानर है वो इस यात्रा के। Bharat Jodo Yatra का प्लान जिस हिसाब से तैयार किया गया है, उसने कांग्रेस को इस माया जाल में फंसा दिया है साहब कि इस बार तो चमत्कार होकर रहेगा। लेकिन समझ में नहीं आता होगा कैसे। पहेली बुझाने के बजाय सीधे सपाट बात करते हैं। देखिए, rahul gandhi को लड़ना है नरेंद्र मोदी से, बीजेपी से, लेकिन उनकी यात्रा का पहला पड़ाव ही उन राज्यों में है जहां उनकी बीजेपी से लड़ाई है ही नहीं। दक्षिण भारत में तमिलनाडु में डीएमके सत्ता में है और कांग्रेस उसकी जूनियर पार्टनर। केरल में कांग्रेस की लड़ाई लेफ्ट फ्रंट से है और बेचारे लेफ्ट फ्रंट वाले समझ नहीं पा रहे हैं कि rahul gandhi जब मोदी के खिलाफ विपक्षी एकता की मीटिंग में उन्हें बुलाते हैं तो केरल में जाकर उन्हें ललकारने क्यों लगे। कर्नाटक में कांग्रेस की टक्कर बीजेपी से है, वहां भी राहुल हो आए। आंध्र प्रदेश में उन्हें बीजेपी को रोकना चाहिए था, लेकिन वहां बस बॉर्डर छूकर निकल गए। महाराष्ट्र में कांग्रेस पिछले तेईस साल से एनसीपी की बैसाखी पकड़कर चल रही है, अब तो शिवसेना का कंधा भी मिल गया है। rahul gandhi गुजरात गए, लेकिन वहां चुनावी मौसम में भी टिक्कर बरसने के बजाय बस फुहार मारते हुए एमपी में घुस गए। एमपी में पिछले चुनाव में ही Kamalnath और दिग्गी राजा ने राहुल बाबा को बोल दिया था कि भैया आप दूर ही रहिए, हम खुद लड़ लेंगे, क्योंकि अगर आप आएंगे तो मुकाबला मोदी बनाम राहुल हो जाएगा और फिर नतीजा <laughs> अब मैं अपने मुंह से क्या कहूं, आप खुद समझ रहे हैं, है ना। Bharat Jodo Yatra में लड़ना तो मोदी से है, उसके लिए कांग्रेस को मजबूत करना है और भारत जोड़ो यात्रा का मकसद rahul gandhi के हिसाब से यही है। अब कांग्रेस को मजबूत करना है तो कहां करना है? यूपी में करना है जहां लोकसभा की अस्सी सीटें हैं, बिहार में करना है, अरे बंगाल में करना है जहां लोकसभा की बयासी सीटें हैं, उड़ीसा में भी तो कर सकते हैं, इक्कीस सीटें हैं वहां। लेकिन rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा तो उधर झांकने तक नहीं जा रही। फिर भी कांग्रेस और राहुल के मोह में फंसे लोगों को लगता है कि भारत जोड़ो यात्रा से कांग्रेस की जड़ें मजबूत होंगी और rahul gandhi दो हज़ार चौबीस में मोदी को हरा देंगे। राजनीति शास्त्र में इसी को तो माया कहा जाता है, जिसमें कांग्रेस फंसी हुई है या फिर कांग्रेस के नेता अपने समर्थकों को फंसाए हुए हैं। अब आते हैं मिथ्या पर। देखिए, इस यात्रा से अगर आपको लगता है कि कांग्रेस मजबूत होगी तो मैं बता दूं आपकी सोच मिथ्या है। हां, निसंदेह इससे rahul gandhi की इमेज बदल रही है। वो अब युवा नेता से अधपकी दाढ़ी वाले अधेड़ परिपक्व नेता के तौर पर पेश किए जा रहे हैं। लेकिन उससे कांग्रेस का संगठन कैसे मजबूत होगा? किसी पार्टी का संगठन कब मजबूत होता है? तब मजबूत होता है जब आम लोग उस पार्टी से जुड़ाव महसूस करेंगे। यहां तो rahul gandhi क्या कर रहे हैं, लोगों से मिलते हैं, उन्हें गले लगाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। अब जिनसे वो मिले, जिनके गले लगे, जिन्हें गले लगाया, उनको जोड़ने का काम कैसे होगा? उनके साथ फॉलोअप मुलाकातें कौन करेगा? इसका कोई प्लान दूर दूर तक नहीं दिख रहा। दिखेगा भी कैसे? क्योंकि प्लान बनाने वालों को तो बस इतना देखना था कि rahul gandhi मीडिया में ना सही सोशल मीडिया में दिखते रहे, और वो दिख भी रहे।
अच्छा, एक और गूढ़ ज्ञान आपको बताते हैं। कहा जा रहा है कि rahul gandhi की Bharat Jodo Yatra जानबूझकर यूपी, बिहार और बंगाल की तरफ नहीं बढ़ी। वहां जाते तो बीजेपी से पहले समाजवादी पार्टी, ममता बनर्जी की पार्टी और लालू नीतीश की पार्टी से क्लेश हो जाता, क्योंकि इन तीनों राज्यों में कांग्रेस नाम की चिड़िया पहले ही फुर्र है। rahul gandhi आते तो दिखाने के लिए ही, कांग्रेसियों में जोश की हवा भरी जाती और फिर कांग्रेसियों का यूपी, बिहार, बंगाल में बीजेपी से पहले उन्हीं पार्टियों से टकराव हो जाता जिनके साथ प्रेजेंट टाइम में या फ्यूचर में कांग्रेस को अलायंस करना है। यूपी में समाजवादी पार्टी, बिहार में आरजेडी और जेडीयू और बंगाल में टीएमसी का वोट बैंक वही है जो कांग्रेस का है। कांग्रेस वहां मजबूत होगी तो उन्हीं पार्टियों का वोट खाएगी। यह चिंता भारत जोड़ने से भी बड़ी चिंता है। कांग्रेस को भारत के साथ जोड़ना है, लेकिन ऐसा होने की कोई गारंटी नहीं है। लेकिन यूपी, बिहार, बंगाल में सेक्युलर दोस्तों से दुश्मनी की गारंटी पक्की हो गई है। इसी डर का नाम है Bharat Jodo Yatra का रूट मैप, जो कन्याकुमारी से शुरू होकर श्रीनगर तक जाता है। एक सीधी सी पट्टी बनाता है जिसे rahul gandhi पूरा भारत मान चुके हैं। बहरहाल हमारी शुभकामनाएं कांग्रेस के साथ हैं, rahul gandhi के साथ हैं। वो भारत जोड़ने निकले हैं। सबसे पहले उन्हें यह देखना होगा कि क्या वाकई भारत को जोड़ने की जरूरत है या उससे पहले कांग्रेस को जोड़ने की जरूरत है, और क्या वाकई में भारत को जोड़ने की जरूरत है भी। काडर की ताकत पहचानिए राहुल बाबा, ममता बनर्जी से सीखिए। काडर के दम पर लड़ती हैं, काडर के दम पर जीतती हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप बिना काडर के भारत जोड़ने के लिए निकले हैं। मेरी बात पर गौर कीजिएगा। आपको यह एपिसोड कैसा लगा moh maya mithya का, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। मैं moh maya mithya का एक ताजा तरीन एपिसोड लेकर के बहुत जल्द आपकी खिदमत में पेश करता हूं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।